गुड मॉर्निंग सो आज हम अपनी 75 डेज वाली सीरीज करने वाले हैं okay so without wasting time let's start our first question Comus was influenced by which masque okay तो हमें बताना है कि कोमस किससे प्रभावित था ओके किससे इन्फ्लुएंस था? तो वो इन्फ्लुएंस था Aurelian Townsend's Tempe Restored okay आपको पता होगा कॉमर्स भी ये क्या है? मास्क है मिल्टन का ओके और इसमें जो कॉमर्स है वो खुद एंटागनिस्ट होता है और ऑफ स्प्रिंग होता है मतलब बेटा होता है बैकस का और निम्फ सरसी का ओके मैं थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड बताती हूँ आपको कॉमर्स का। इसमें जो लेडी होती है अपनी चेस्टिटी की वजह से उसको सुपर नेचुरल प्रोटेक्शन मिलता है ओके और जो कॉमर्स का प्लॉट है वो घूमता है मतलब रिवॉल्व होता है अराउंड द टू ब्रदर्स दो भाई होते हैं और उनकी ये सिस्टर होती है लेडी जिसको मैंने अभी बताया है ओके बहुत ही वर्चुअस लेडी थी, उनकी जर्नी दिखाते हैं through the woods okay Comus खुद को डिस्गाइज कर लेता है as a blazer as a blazer मतलब गाँव का एक आदमी मतलब वो हो जाता है नॉर्मल सा व्यक्ति और अटैम्प्ट करता है उसे सिड्यूस करने का लेडी को। तो जो उसमें अटेंडेंट स्पिरिट होती हैं वो हेल्प करती हैं उसके भाई की और जो बाटर निम्फ होती है सबरीना वो इम्प्रेस हो जाती है लेडी की चेस्टिटी से, उसकी पवित्रता से तो वो उसको रिलीज करने में हेल्प करती हैं। उसका जो क्या होता है? इंथोलमेंट किसका? कॉमर्स का। ओके ओके नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। द एरोपेजिटिका प्रिज्यूम्ड एरोपेजिटिका ने के बारे में एक धारणा बन गई थी कि ये जो है वाज रिटन वो लिखा गया था फॉर एन इंगेज्ड पब्लिक मतलब एक इंगेज्ड पब्लिक के लिए लिखा गया है, ऐसा माना जाने लगा था। ओके हु सेड ये स्टेटमेंट किसने कहा है? मतलब ये स्टेटमेंट किसने बोला है कि जो एरोपेजिटिका है वो एक इंगेज्ड पब्लिक के लिए लिखा गया है। ओके क्वेश्चन आप समझ गए होंगे। तो हमारा आंसर है जॉर्ज एच सेवन। ओके तो इसमें जो एरोपेजिटिका है आपको पता ही है हिस्ट्री का बहुत ही मोस्ट इन्फ्लुएंशियल और एक फिलोसफिकल डिफेंस है। ओके जो क्या करता है, मतलब डिफेंस किसका करता है? Of the principle of a right to freedom of speech and expression. Okay एक प्रोज पॉलेमिकल ट्रैक था मिल्टन के द्वारा अगेंस्ट सेंसरशिप। ओके आपको याद रखना है। नेक्स्ट देखते हैं the old French word romance. Okay French word है रोमांस, फ्रॉम विच जिससे the word romantic was derived, जिससे एक ये इस रोमांटिक वर्ड का उत्थान हुआ है। तो क्या मतलब है इसका? तो एक ग्रुप है, एक group of tribes from Latin. Okay ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है तो आपको एग्जैक्टली ऐसे का ऐसे याद करना है, डिट्टो। ओके नेक्स्ट देखते हैं Which literary age in English literature is called nest of singing birds? किसको कहा गया है नेस्ट ऑफ सिंगिंग बर्ड्स? तो वो कहा गया है एलिजाबेथन एज को। ओके, तो एलिजाबेथन एज यू नो आपको पता ही है कब से कब तक थी, 1558 से लेके, मैं यहाँ मेंशन कर देती हूँ जस्ट अ सेकेंड, 1558 से लेके कब तक थी, 1603 तक। ओके, और इसमें जो इम्पोर्टेंट मतलब पॉपुलर राइटर्स थे आपको याद रखना है ये भी, Shakespeare, Ben Jonson, Christopher Marlowe, okay, Spenser, यही सब थे ना। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। ओ sorry, just a second, next question, the 1988 film, okay, 1988 की एक फिल्म है ए समर स्टोरी, वो बेस्ड है गाल्सवर्दी के किस प्ले पे? ओके, हमें ये बताना है। तो ये प्ले है द एप्पल ट्री। ओके, सबसे पहला पॉइंट आपको ये याद रखना है कि द एप्पल ट्री करके एक वर्क गाल्सवर्दी ने लिखा है। ओके, मैंने आपको बताया है पहले भी कि प्रीवियस ईयर का अगर आप पैटर्न देखोगे तो उसमें डायरेक्ट वर्क देके ये पूछ लेते हैं कि ये किस राइटर से बिलोंग करता है। तो आपको याद रखना है कि एप्पल ट्री किससे बिलोंग करता है, गाल्सवर्दी से। ओके, अब ये आया कब है, यू नो मैं आपको बता देती हूँ, हो सकता है कि ईयर पूछ लिया जाए। तो 1916 की शॉर्ट स्टोरी है ये, ठीक है, जो क्या हुआ था मतलब अडेप्ट की गई थी बहुत बार दूसरे मीडिया, मतलब जैसे मूवीज़ बनी है इस पे, यू नो आपने देखा भी है कि 1988 में फिल्म आई है, तो इस तरह का ये अडेप्ट किया गया था इसको। Okay, okay, next question, the sorry to whom Lady Macbeth is the super witch, you know किसको बोला लेडी मैकबेथ को सुपर विच किसने कहा? तो वो कहा है गेटे ने। ओके, आपको याद रखना है। और आपको ये भी याद रखना है कि लेडी मैकबेथ को फोर्थ विच किसने कहा है, कॉलरिज ने। ओके, आपको यहाँ से दो पॉइंट मिले। पहला पॉइंट, लेडी मैकबेथ को सुपर विच किसने कहा है, गेटे ने, और लेडी मैकबेथ को फोर्थ विच किसने कहा है, कॉलरिज ने। ओके, ओके, नेक्स्ट देखते हैं omission of a sound, you know एक साउंड में ओमिशन करना बिटवीन टू वर्ड्स, दो शब्दों के बीच में, usually a vowel and the end of one word और the beginning of the next, उसको किसके नाम से जाना जाता है? ओके, तो उसको जाना जाता है इलीजन के नाम से, लेकिन यहाँ हमारी इलीजन की स्पेलिंग गलत है। ओके, मैं इसको ठीक कर देती हूँ, just a second, E L I S I O N. अब क्या होता है इलीजन का मतलब, वो मैं आपको बताती हूँ। इलीजन मतलब जैसे हम जो साउंड में ओमिशन करते हैं यू नो सिलेबल में जब हम कुछ बोलते हैं, है ना? जैसे मैं आपको एग्जांपल देख के बताती हूँ, आपको ऐसे समझ में नहीं आएगा, ऐसे बताती हूँ। जैसे हम I am को कैसे लिखते हैं, एक सेकेंड, जस्ट ए सेकेंड, कैसे लिखते हैं हम? लिखते हैं ऐसे, है ना, शॉर्ट कर लेते हैं। साउंड का क्या कर दिया, बिटवीन टू वर्ड्स ओमिशन कर दिया। ओके, जैसे मैं आपको एक, एक एग्जांपल और देती हूँ, लेट्स, यू नो, लेटस ना बोल के हम शॉर्ट कर देते हैं। ओके, तो इस तरह का जो एग्जाम्पल है ये किसका है, इलिजन का है। ओके, आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, टू रिटर्न और spoken vowels pronounce in one syllable. Okay, दो रिटर्न और स्पोकन बाउल को जब प्रोनाउंस किया जाता है एक सिलेबल में तो उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं डिप्थोंग। ओके, और मैंने आई थिंक आपको पहले भी बताया है या नहीं बताया है, आप बता रही हूँ। तो जो हमारे ट्वेंटी बाउल हैं, आउट ऑफ ट्वेंटी बाउल एट जो हैं वो डिप्थोंग हैं। ओके, और ट्वेल्व हैं मोनोप्थोंग। तो हम डिप्थोंग को देखेंगे, आउट ऑफ ट्वेंटी एट कितने हैं, एट बाउल डिप डिप्थोंग है। ओके, और जो डिप्थोंग है ये पहले भी आ चुका है एग्जाम में, इसको जाना जाता है ग्लाइडिंग बाउल। ओके, इसको हम ग्लाइडिंग बाउल के नाम से और जानते हैं। ओके, जस्ट ए सेकेंड, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ। ओके, तो आपको याद रखना है ये पॉइंट भी, हो सकता है ये पूछ लिया जाए। और इसमें क्या होता है, एक यू नो कॉम्बिनेशन होता है टू एडजेसेंट बाउल्स का जो साउंड होती है within the same syllable. Okay, मतलब एक सिलेबल के अंदर। ओके ओके नेक्स्ट देखते हैं, just a second, ad Petrum is written by. Okay, तो वो किसने लिखा है, जॉन मिल्टन ने। ओके, पहला पॉइंट आपको याद रखना है कि एड पेट्रम करके एक वर्क जॉन मिल्टन ने लिखा है। ओके, अब मैं आपको इसके बारे में कुछ बताती हूँ। एक जॉन मिल्टन की लैटिन पोम है टू हिज फादर, किसके लिए, अपने फादर के लिए। मतलब अगर आप एड पैटर्न को गूगल करोगे तो कुछ इस तरह का ही सेंस निकलेगा, अगर इसका मीनिंग भी देखोगे तो आप। ओके, चाहे तो आप इसका गूगल करके देख सकते हो। ठीक है, अब इस कंटेक्स्ट में यू नो जो जॉन मिल्टन है वो क्या कर रहे हैं, अ, मतलब उन्होंने अपने फादर के लिए है, मैंने आपको बता दिया, एक लैटिन पोएम है अपने फादर के लिए लिखी है। और इसमें इस कॉन्टेक्स्ट में वो क्या करते हैं, यंग मिल्टन का जो लिटरेरी सेल्फ फैशनिंग है एंड चेंजिंग पैटर्न है, यू नो वो एक्सप्रेस करते हैं इसमें। पैटर्न है of early modern Virgil reception. Okay, तो जो वर्जिल का वो है ना, उसको चेंज करने का वो है इसमें फिनोमन। ओके ओके, और ये कंपोज्ड हुआ था, यू नो, इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि इसकी समरी तो आएगी नहीं ऑब्वियसली, लेकिन हमें यह आ सकता है इसका कंपोजिंग ईयर, तो आपको याद रखना है ये कंपोज्ड हुआ है बिटवीन, जस्ट ए सेकेंड, 1632 and 1638, okay, इसमें ही ये कंपोज्ड हुआ है बिटवीन, ओके। और मिल्टन का ने जब जो है कुछ समय बाद ही जब, अ, मिल्टन ने फिनिश किया था अपना एमए कैम्ब्रिज कॉलेज से 1632 में, तो माना जाता है कि उसी के बाद लिखा था उन्होंने ये। ओके, ओके, जस्ट ए सेकेंड। तो आपको ये भी याद रखना है कि मिल्टन का एमए कब कंप्लीट हुआ था, 1632 में, ओके, कैम्ब्रिज कॉलेज में, ओके। उसकी के कुछ साल बाद, मतलब उसी के टाइम पीरियड में लिखा है उन्होंने ये एड पेट्रम, ओके। और आपके बारे, आपको मैं इसके बारे में बता ही चुकी हूँ, ओके। नेक्स्ट देखते हैं, I have got the guts and I have got the money, who spoke this line in which play. तो कौन बोल रहा है लाइन कि I have got the guts and I have got the money, guts भी हुए और पैसे भी हैं उसके पास। तो कौन बोल रहा है लाइन? ये बोलता है Hornblower in Skin Game, okay. 1920 का प्ले है, आपको याद रखना है। गाल्सवर्दी का एक ट्रेजिक कॉमेडी है 3 एक्ट में, ओके। आपने प्रीवियस ईयर का पैटर्न देखा होगा, एक्ट वगैरह पूछ लिए जाते हैं, तो आपको ध्यान रखना है कितने एक्ट है इसमें, 3 एक्ट हैं, ओके। और ट्रेजिक कॉमेडी है, ये मैं आपको बता ही चुकी हूँ। और इसमें क्या है कि इसमें ना क्लैश होता है किसके बीच में, between the old class of noble और अरिस्टोक्रेट्स, यू नो, और जो न्यू रिच क्लास है, ओके, जो ओनर है इंडस्ट्री का। तो आपको यहाँ से एक दो पॉइंट याद रखने हैं। पहला पॉइंट तो हॉर्न ब्लोअर, यू नो, करके ऐसा कोई करेक्टर स्किन गेम में है, ओके। और मैं आपको एक करेक्टर और बताऊंगी, हिलक्रिस्ट, वो भी स्किन गेम में है। तो इन दो लोगों के बीच में क्लैश होता है इस प्ले में, ओके। जो हॉर्न ब्लोअर, जो हिलक्रिस्ट है, यू नो, आपको ये पॉइंट और याद रखना है कि जो हॉर्न ब्लोअर है और हिलक्रिस्ट है वो स्किन गेम में है। अगर ये पूछ लिया जाए कि हिलक्रिस्ट करेक्टर कहाँ पे आया है, तो आपको याद रखना है स्किन गेम में, क्योंकि ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछा गया है, ठीक है। अब बात करते हैं कि जो इसमें रिच फैमिली होती है हिलक्रिस्ट, वो फाइट कर रहा होता है किसके अगेंस्ट, जो, अ, ये होता है ना स्पेक्टुलर हॉर्न ब्लोअर, इसके अगेंस्ट। अ, जो ये हॉर्न ब्लोअर होता है वो क्या करता है, अ, वो भेज देता है पुअर फार्मर्स को टू बिल्ड फैक्ट्रीज, फैक्ट्री बनाने के लिए ऑन देयर लैंड्स, ओके। तो इनके बीच में ये सब क्लैश चल रहा होता है, ओके। मैं इसकी समरी आपको पढ़ा दूंगी एक दिन को, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, 3 एक्ट्स, ओके, एक्ट नहीं acts, okay. Next, who wrote Errantry, okay, किसने लिखा है? 1932, अ, सॉरी, 1934 में लिखा गया था। किसने लिखा है? गाल्सवर्दी ने। अब आपको याद रखना है कि इस तरह का कोई वर्क, यू नो, हमें सारे वर्क की समरी भी ना याद करें तो एटलीस्ट क्या याद कर लें कि उनका नेम कि किसने लिखा है, जो उनके शेक्सपियर के अनहर्ड प्ले हैं, अ, या गाल्सवर्दी के अनहर्ड प्ले हैं जो हमने कम सुने हैं, ओके। ओके, जस्ट सेकेंड, नेक्स्ट देखते हैं। As fast as thou shalt wane so fast thou growest. Okay, हमें बताना है एक, अ, मैंने यहाँ पे लिखा नहीं एक्चुअली, ये बताना है कि शेक्सपियर के किस सोनेट से है ये। ओके, तो ये सोनेट नंबर 11 है शेक्सपियर का। ओके, अब आपको पता होगा, you know, अ, हम सारे सोनेट तो बहुत सारे हैं, 154 है, तो सबको तो याद नहीं कर सकती, लेकिन, अ, जो उनके सोनेट थोड़े पॉपुलर हैं, you know, तो उनकी हमें फर्स्ट लाइन तो याद करनी ही है। तो सोनेट नंबर 11 की ये फर्स्ट लाइन है। ओके, तो इसको देख लेते हैं। इसमें क्या है, <clears throat> जो शेक्सपियर है ना वो एड्रेस कर रहे हैं फेयर यूथ को, आपको पता ही है, ये डेडिकेट किया था उन्होंने उन्हीं को, और उनसे कहते हैं कि जो नेचर है ना, nature made him to have children. अब बताओ उन्होंने ऐसा क्यों कहा उनसे कि नेचर ने उन्हें बनाया है टू हैव चिल्ड्रन, क्यों कहा उन्होंने? क्योंकि, अ, जो ये लाइन है इसमें लिखा है ना, as fast as, you know, as much as you diminish, okay, you will grow in a child of yours. जैसे जैसे तुम क्या होगे, तुम्हारा धीरे धीरे you know time pass होगा, अ, टाइम निकलेगा, एज ढलेगी, तो क्या हो जाओगे, you will grow in a child of yours. तुम अपने ही बच्चे में क्या होगे, खुद को बड़ा होता देखोगे ना। ओके, और मतलब जो लाइन, जो लाइफ तुम छोड़ने वाले हो, you are going to leave, तो उसके लिए तुम्हें क्या करना है, अपनी, अ, जनरेशन को आगे बढ़ाना है, सो that जो तुम्हारी, अ, ब्यूटी है, यू नो, और जो भी तुम्हारी, अ, क्वालिटीज़ हैं वो क्या हो सके, उसमें प्रिजर्व हो सके। ओके, आपको पता ही है, हम अगर जनरल सेंस में भी बात करें तो लोग जनरेशन चलाते हैं इसलिए चलाते हैं क्योंकि वो चाहते हैं कि हमारी जनरेशन जो हमारे, अ, जेनेटिक हैं वो आगे जीन्स आगे फॉलो हो जाए, यू नो। तो इसी तरह से बोला है उन्होंने शेक्सपियर ने। ओके, सोनेट नंबर 11 में। नेक्स्ट चलते हैं। When do I count the clock that tells the time. अब ये हमारी जो सोनेट नंबर 12 है उसी की फर्स्ट लाइन है। मैंने आपको बताया ना, फर्स्ट लाइन तो आपको या-, याद करनी ही है। ओके, तो इसमें क्या लिखा है, मतलब इसमें क्या बोल रहे हैं वो, when do I count, you know, uh, whenever I count the hours, जब भी मैं घंटे गिनता हूँ ना क्लॉक में, घड़ी में, तो मैं देखता हूँ, क्या देखता हूँ कि टाइम क्या हो रहा है, टाइम इज पासिंग, समय गुजर रहा है, यू नो। और इसमें वो ये कह रहे हैं शेक्सपियर, किससे, हैंडसम यंग को, वो जो उनका है फेयर यूथ, उसको एड्रेस करके, करके कह रहे हैं कि वो क्या करे, to marry and have children. जो मैंने अभी पहले बोला था ना, वही थीम है इसमें भी लगभग, ठीक है। और शेक्सपियर बता रहे हैं कि, अ, टाइम की जो अनस्टॉपेबल पावर है, यू नो, कैसी पावर, कि टाइम क्या हो रहा है, यू नो, निकलता ही जा रहा है। सबसे वैल्यूबल हमारी लाइफ में मुझे लगता है टाइम ही है, मनी से भी ज़्यादा। ओके, तो वो बता रहे हैं कि टाइम की पावर है, यू नो, और आपको पता है एक, एक टाइम के बाद हर चीज़ क्या हो जाती है, डिस्ट्रॉय होने लगती है, डिके होने लगती है। तो वो इसमें यही कह रहे हैं कि जब भी मैं, अ, गिनता हूँ ना क्या क्लॉक, घड़ी, तो मैं देखता हूँ टाइम की अनस्टॉपेबल पावर को। ओके, ओके, नेक्स्ट बात करते हैं। और टाइगर्स हार्ट, Wrapped in a woman's height, ये लाइन कहाँ पे आई है? ओके, हमें ये बताना है। तो ये लाइन कहाँ पे है? ये लाइन है हेनरी सिक्स पार्ट थर्ड की। ओके, ये तो आपको समझ में आ गया होगा। अब इसमें कहा किसने है, तो आपको याद रखना है जो यॉर्क है वो रेस्पॉन्ड करता है कि ए, मतलब उसको जो मार्गरेट है इसमें वो उसको रेस्पॉन्ड करते हुए बोल रहा है कि मार्गरेट ना तो इज़ नॉट ब्यूटीफुल, ना तो वो सुंदर है, नोर वर्चुअस, ना ही वो गुणी है, नोर सेल्फ गवर्नड, मतलब ना ही उसकी क्या है, सेल्फ गवर्नड है, मतलब उसकी खुद की एक किंग, मतलब वो है जो वो शासन कर रही हो, समझ गए आप। बट क्या है, एक टाइगर है, किसमें, इन ह्यूमन फॉर्म, कहते हैं ना, एक मानव के फॉर्म में क्या है, एक टाइगर है। जैसे हम नेचुरल सेंस में भी बोल देते हैं ना किसी चीज़ को कि बस, जैसे आपने सुना होगा कि ये तो बस कहने को इंसान है लेकिन अंदर क्या है इसके, दानव है, डेविल है, यू नो, जो कुछ गलत होता है व्यक्ति उसको बोलते हैं ना इस तरह से। तो ऐसे ही यहाँ पे जो यॉर्क है वो रेस्पॉन्ड कर रहे हैं किसको, मार्गरेट को। तो आपको याद रखना है कि दो करेक्टर बताए मैंने आपको हेनरी सिक्स के। एक तो हेनरी सिक्स में कौन आया है, हैंड टू हैंड याद करते चलो करेक्टर्स भी। एक तो यॉर्क आया है और एक कौन आया है, मार्गरेट। और किसने, यॉर्क ने मार्गरेट को एड्रेस करके बोला है कि ना तो वो ब्यूटीफुल है, ना ही मतलब वर्चुअस है, ना ही वो कुछ उसका मतलब सेल्फ कुछ उसका उसने कुछ खुद किया हो, बल्कि वो क्या है, एक टाइगर है, किसमें, ह्यूमन फॉर्म में। ओके, इस तरह का बोला है उन्होंने। और मैं आपको बता दूँ, लेट मी टेल यू कि इसमें जो है रॉबर्ट ग्रीन ने ये लाइन अपने ग्रोट्स वर्थ ऑफ विट में, ठीक है, ये लाइन बोली है शेक्सपियर के लिए। और उन्होंने कहा है शेक्सपियर को आप स्टार्ट करो, यू नो, उसको उनको क्रिटिसाइज किया था जब शेक्सपियर काफ़ी पॉपुलर हो रहे थे, तो उन्होंने बोला था कि ये क्या है, आप स्टार्ट करो है, यू नो, नौसिखिया है, ब्यूटीफाइड विद आर फीदर्स, हमारे ही पंखों से मतलब खुद को वो कर रहा है, ब्यूटीफाई कर रहा है, ओके। और उन पे शेक्सपियर पे प्लेजरिज्म के आरोप लगाए थे। तो ये लाइन उन्होंने, मतलब ये लाइन का रेफरेंस वहाँ भी है, ओके, कहाँ पे, रॉबर्ट ग्रीन के, अ, मतलब जब रॉबर्ट ग्रीन ने शेक्सपियर को क्रिटिसाइज किया था तो उन्होंने भी क्रिटिसाइज उनको ऐसे ही किया होगा कि इसको आते जाता कुछ है नहीं शेक्सपियर को, और हमारा ही वो मतलब हमारी ही चीज़ों को और मिक्स करके मतलब, और वो क्या कर रहा है, प्ले बना रहा है, यू नो। आपको पता ही है शेक्सपियर के ऑलमोस्ट प्ले के सोर्स कहीं ना कहीं से हैं, ठीक है। तो इसी तरह से उन्होंने बोला होगा उसको शेक्सपियर को कि ये क्या है, टाइगर ही है ये। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं। From Brutus is an honourable man, so are they all, all honourable man. ये लाइन कहाँ पे बोली गई है?
मतलब ये लाइन किसने बोली है? तो आपको समझ में आ गया होगा ब्रूटस कहाँ पे है, जूलियस सीजर में है, सबको पता है। ये लाइन बोली है मार्क एंटनी ने। ओके, अब मार्क एंटनी ने जूलियस सीजर में बोली है, लेकिन ये तो आपको समझ में आ गया होगा क्वेश्चन पढ़ के, लेकिन यहाँ पे जो एग्जाम्पल है ये वर्बल आयरनी का है। ओके, मैंने इसलिए ये क्वेश्चन यहाँ पे मेंशन किया है क्योंकि मुझे आपको ये पॉइंट बताना था कि वर्बल आयरनी होती क्या है। वर्बल आयरनी का एग्जाम्पल जस्ट अ सेकेंड मैं लिख देती हूँ पहले। अब वर्बल आयरनी है, अब इसमें क्या कर रहा है, जो ये कोट है मार्क एंटनी की स्पीच है, और वो स्पीच कब की है, जब सीजर का फ्यूनरल होता है, ओके, तब की है ये। तो एंटनी क्या कह रहा है, वो यही कहना चाहता है जो ऑडियंस सुनना चाहते हैं, you know. अब वो डायरेक्ट नहीं कह सकता ना एंटनी कि ब्रूटस ने ही, ब्रूटस और जो कॉन्स्पिरेटर हैं उन सबने मिलके उसको मारा है, जूलियस सीजर को, उसके चाकू मारा है, चाकू घोपा है। तो वो क्या कर रहा है, ऐसे करके उसको रिप्रेजेंट कर रहा है ब्रूटस को, ऑनरेबल मैन। ओके, तो ये क्या हुआ, हमें तो पता है ना, ऑडियंस को पता है, और लेकिन वो क्या कर रहा है, ऑडियंस को, जो वहाँ पे बैठे लोग हैं प्ले में, और जब वो उनके सामने अपनी स्पीच दे रहा होता है तो वो बत-, वो ब्रूटस को एड्रेस कर रहा है ऑनरेबल मैन कह के। ओके, क्यों? क्योंकि जो ऑडियंस है वो सुनना चाहती है यही बात, बट उसकी स्पीच पे ये क्लियर हो जाता है कि उसका मतलब जो भी है ना वो अपोजिट है, जो भी उसने कहा है ना वो उसके क्या है, सब अपोजिट है। मतलब जैसे कभी-कभी हम टोंट मारते हुए कहते हैं ना कि हाँ हाँ कर ले, ऐसे कर ले, मतलब इस तरह से, हाँ हाँ बढ़िया क्या है, तो इस तरह से मतलब, अ, कहना कुछ और चाहते हैं लेकिन सामने वाले को टोंट मारते हुए कहते हैं, मतलब इस तरह से वर्बल आयरनी। और वो, अ, ऑडियंस को अपनी बात से कन्विंस भी कर लेता है कि वो जो बोल रहा था वो क्या है, वो सब अपोजिट है, मतलब उसके जो कहने का सेंस है वो अपोजिट में है। ओके, ओके, नेक्स्ट देखते हैं। दिस ओल्ड मैन, ये बहुत अच्छा है, just a second. This old man I met a few hundred, hundred yard from my cottage, you know, एक ओल्ड मैन से मिला वो फ्यू हंड्रेड यार्ड, कुछ ही मतलब हंड्रेड सैकड़े यार्ड पे मेरे कॉटेज से था वो। कॉटेज कहाँ पे थी उनकी, टाउन ग्रासमेयर में। अब आप समझ गए होंगे वर्ड्सवर्थ है ये। And the account of him is taken from his mouth, और जो उन्होंने इस पोएम का मतलब इस पोएम का जो लिया है वो इनके मुंह से लिया है, मतलब जब उन, उस व्यक्ति से मिले वो, ठीक है। ये रेफरेंस है वर्ड्सवर्थ जो देते हैं। तो इसका रिजल्ट है वो क्या रिजल्ट है, एक पोम है, मतलब जब उससे मिले ना वो, तो इसका रिजल्ट ये निकला कि उन्होंने उन पे एक पोएम लिख दी। तो वो उस पोएम का नाम क्या है हमें ये बताना है। ओके, समझ गए होंगे आप क्वेश्चन कि क्या पूछा है। तो वो है रिजोल्यूशन एंड इंडिपेंडेंस। ओके, आपको पता ही है एक लिरिक पोएम है, कंपोज हुई थी 1802 में, पब्लिश हुई थी 1807 में, टू वॉल्यूम्स में, और इसमें ट्वेंटी स्टेंजा है। ओके, आपको ये भी याद रखना है, ट्वेंटी स्टेंजा लिखे गए थे, मॉडिफाइड किए गए थे राइम रॉयल में। और इसमें जो डिस्क्राइब कर रहे हैं वर्ड्सवर्थ, जो ओल्ड मैन की बात कर रहे हैं, you know, आपको पता होगा इसमें रेफरेंस आता है लीच गैदरर का, तो वो मिले थे उससे अपने घर के पास ही, लेक डिस्ट्रिक्ट ऑफ इंग्लैंड में। ओके, तो वहीं से उन्होंने जब लीच गैदरर मतलब उसे लीच इकट्ठे करने वाले को देखा ना, उसका पेशेंस, ओके, तो उसका डेडिकेशन, उसका पेशेंस, तो उससे आ, मतलब उसी से इंस्पायर कह दो आप, या वहीं से उसको उसके उसको मिलके उनको आइडिया आया वर्ड्सवर्थ को, और वहीं से रेफरेंस लेके उन्होंने ये लिख दी रिजोल्यूशन एंड इंडिपेंडेंस। ओके, अब हमें बताना है लीनेट एंड थ्रोस्टल, ये जो वर्ड के नाम है ना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कहाँ से आया है? टेबल्स टर्न। ओके, टेबल टर्न्स किसने लिखी थी? वर्ड्सवर्थ ने, ये पता ही होगा आपको। पब्लिश हुई थी लिरिकल बैलेड में, उनका सेवनटीन नाइन्टी एट वाला जो कलेक्शन है ना, जस्ट ए सेकेंड, ओके, तो उसमें पब्लिश हुई थी। उन्होंने क्या बताया इसमें कि नेचर क्या है, फार बेटर टीचर है, किससे? किताबों से, बोला है ना उन्होंने, पहली लाइन आपको पता ही होगी। तो वो उसमें सजेस्ट कर रहे हैं कि नॉलेज जो है इनकम्प्लीट है विदाउट प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस। ओके, जो पीपल नहीं पा सकते, कैसे? गेट थ्रू स्टडिंग। ओके, पढ़ाई करके नहीं, तो वो कहते हैं ना कि quit your books, okay, up up my friends, तो वो इसी में कहते हैं। ओके, डैफोडिल्स में कितने स्टैंजा हैं? मैंने आपको जेएससी वाला पेपर कराया था, उसमें डायरेक्ट पूछा गया था इसी तरह का क्वेश्चन, एक फॉर्म देके कि इसमें कितने स्टैंजा हैं, कितने एक्ट हैं। ओके, तो आपको याद रखना है, डैफोडिल्स वैसे भी काफ़ी पॉपुलर है वर्ड्सवर्थ की, फोर स्टैंजा है। ओके, इसका टाइटल है I wander lonely as a cloud. Okay, poem you know four stanza में मैंने आपको बता ही दिया, सेस्टा रीमा में लिखी गई थी। हाँ, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है, सेस्टा रीमा। ओके, जस्ट ए सेकेंड मुझे लिखने दो, सेस्टा रीमा। ओके, सेस्टा रीमा आपको पता ही है, सेस्टा रीमा मतलब six line stanza. Okay, publish हुई थी 1807 में, वो कलेक्शन आया था ना टू वॉल्यूम्स में, उसी में पब्लिश हुई थी ये भी। ओके, और फिर इसका एक रिवाइज्ड वर्जन भी आया था जो पब्लिश हुआ था 1815 में। ओके ओके, किसने वर्ड्सवर्थ को कहा कि वो जो है स्पॉइल्ड चाइल्ड है डिसअपॉइंटमेंट के, मतलब एक बिगड़ा हुआ बच्चा है, निराशा से भरा हुआ है ना, जो ऐसा होता है ना, जैसे हम भी, हम लोग, हम लोगों से क्या होता है, घर पे बहुत लोग, मतलब घर पे जो लोग होते हैं फैमिली वाले, वो क्या करते हैं, हमसे उम्मीद रखते हैं कि हम कुछ बड़ा करेंगे, नौकरी लगाएंगे, है ना। तो इसी तरह का जब हम उन्हें डिसअपॉइंट कर देते हैं तो वो हमें यही बोलेंगे ना कि कैसा है, स्पॉइल्ड चाइल्ड ऑफ डिसअपॉइंटमेंट। तो ऐसा ही वर्ड्सवर्थ को बोला है, ठीक है, समझ गए होंगे आप। तो ये बोला किसने है, आपको ये याद रखना है, ये बोला है विलियम हैजलिट ने। ओके, सो हमारा लास्ट क्वेश्चन है हमारा, इसको देख लेते हैं। So is it not with me as with that muse stirred by a painted beauty to his verse, who heaven itself for ornament do use and every fair with do rehearse. Okay, हमें बताना है, ये सोनेट नंबर 21 है शेक्सपियर का। ओके, ये इसकी फर्स्ट लाइन ही है। और शेक्सपियर क्या कह रहे हैं कि so it is not with me, you know, मतलब ये मेरे साथ नहीं है, मतलब मैं I am not like that other poet, मैं दूसरे पोएट की तरह नहीं हूँ जो क्या होते हैं, जो इंस्पायर्ड हो जाते हैं ना, other poet inspired to write by a woman bearing makeup, जो क्या हो, मेकअप पहने हुए हो। Okay, who use heaven itself, लिखा है ना, who heaven itself, who use heaven itself as an ornament of his praise and every beautiful thing describe his beautiful thing. Okay, मतलब, शेक्सपियर की, वो कहना चाह रहे हैं कि जो शेक्सपियर की पोएट्री है ना, वो क्या करेगी, शेक्सपियर की पोएट्री शेयर करेगी उनकी जो बिलवड है, मतलब उनकी जो प्रेमिका है, as a beautiful mortal instead, मतलब वो यूज़ नहीं करेंगे इसके यूज करने के बजाय, इनस्टीड ऑफ यूजिंग, मतलब एग्जरेटेड, जो बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के टर्म्स ऑफ एन एडवर्टाइजमेंट। मैंने आपको ये बहुत ही सिंपल लैंग्वेज लैंग्वेज में बताया है कि वो एडवर्टाइजमेंट की तरह इसको यूज़ नहीं करेंगे कि वो उसको एग्जरेट कर रहे हैं, बढ़ा बढ़ा के चीज़ों को बढ़ा रहे हैं, ठीक है। वो क्या करेंगे, शेयर करेंगे अपनी बिलवड को as a beautiful mortal. Okay, okay, I think मैंने आपको सारे क्वेश्चन अच्छे से एक्सप्लेन किए हैं। Okay, thank you.